दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग एक बार फिर हमारे YouTube channel play edit solution में। और इलाहाबाद के एक भाई साहब हैं ब्रजेश कुमार जी, उनकी पीसी आज हम बिल्ड करने वाले हैं। बहुत ही पावरफुल पार्ट्स लगाए जा रहे हैं इस पीसी में। पार्ट्स इतने शानदार हैं, इतने बेहतर हैं कि इस वीडियो को देख करके आपको मज़ा आ जाएगा और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कोर i9 machine बनाने वाले हैं डी डी आर फाइव के साथ बत्तीस जी बी रैम, पाँच सौ G B M dot two N V M E S S D high speed वाली। मदरबोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है, प्रोसेसर भी काफ़ी ज़बरदस्त है। बारह नौ सौ के प्रोसेसर के साथ आज हम जाने वाले हैं इस पीसी को बिल्ड करके कंप्लीट करने वाले हैं। और ब्रजेश कुमार जी जो कि इस समय यहाँ पे उपस्थित नहीं हैं, उनको मैंने सूचना दे दिया हुआ है कि मशीन आपकी कंप्लीट हो रही है, आप यहाँ पे पधारें। रात में आज ट्रेन पकड़ेंगे, कल हमारे पास वो आने वाले हैं और कल वापस उनके यहाँ पे पहुँचने के बाद कैमरे पे मैं पुनः फिर दोबारा आऊँगा, उनके साथ मशीन को चला करके मशीन की स्पीड, इसकी परफॉर्मेंस वगैरह कैसी है, ये कैमरे पे आकर के वो खुद बताएंगे। क्योंकि आप लोग बेहतर तरीके से जानते हैं कि जिनका भी मशीन बनता है, ऐसा नहीं कि मैं बना दिया और मैं खुद ही बता दिया कि भैया बहुत बढ़िया है और आप लोग मान लें, ऐसा नहीं है। मशीन जिनकी बनती है एक बार उनको जरूर हम कैमरे पे लेते हैं, ये जानने के लिए कि वाकई में वो मेरे काम से संतुष्ट हो पाए हैं या फिर नहीं हो पाए हैं। क्योंकि जो आदमी मशीन बना रहा है, जाहिर सी बात है भाई वो बना रहा है वो तो एक हज़ार बार बोलेगा बढ़िया है, लेकिन जिनका बन रहा है जब तक वो संतुष्ट नहीं हो तो फिर मेरे चिल्लाने का और मेरे बताने का कोई मतलब नहीं निकलता। मतलब मेरे हिसाब से मेरा सोचने का ये तरीका है। चलिए बढ़ते हैं आगे और जानकारी ये देते हैं कि 2023 का अगर आप वीडियो एडिटिंग का डेटा लेना चाहते हैं तो आप आकर के लेके जा सकते हैं या फिर आप चाहें तो पार्सल से भी मंगवा सकते हैं। पार्सल से हमारे यहाँ से पीसी भी बना करके भेजी जाती है, भारत के कोने कोने में हमने भेजे हैं, core i five, core i seven, core i nine, और घर बैठे भी लोग मंगवाए हैं। मंगवा करके एक शानदार वीडियो एडिटर बन करके ढेर सारा नाम और पैसा कमा रहे हैं। अगर आप भी पीसी बनवा करके मंगवाना चाहते हैं और वीडियो एडिटिंग का डेटा लेना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पे मेरा नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस पर कॉल करके मेरे से बात कर सकते हैं और पीसी और डेटा से संबंधित पूरी जानकारी आप फ्री में ले सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और आपको बताना चाहेंगे कि आप ये सोच रहे होंगे कि सर मैं वीडियो एडिटिंग का काम स्टार्ट तो करना चाहता हूँ, पर मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं सीखूंगा कहाँ से, ट्रेनिंग मेरे पास है नहीं और ट्रेनिंग लेंगे कहाँ से, ट्रेनिंग हर जगह मिलती भी नहीं है और ट्रेनिंग जहाँ मिल रही है वहाँ पे जाके रहना, फिर वहाँ का खर्चा उठाना बड़ा मुश्किल है। तो इस वजह से मैं काफ़ी लंबे समय से ये सोच करके रुका हुआ हूँ। यहाँ पे हम आपको क्लियर करना चाहेंगे कि जो वीडियो एडिटिंग का डेटा आप मेरे से लेते हैं उसमें आपको ट्रेनिंग की पूरी कंप्लीट वीडियो बेसिक से लेकर के पूरी कंप्लीट वीडियो मिक्सिंग करने तक की फ्री में मिलती है, जिसको देख करके आप बहुत ही कम समय में वीडियो एडिटिंग सीख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और करते हैं pc build. कंप्लीट इस वीडियो को देख लीजिएगा, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। दोस्तों ये है आज का मदरबोर्ड जो कि ब्रजेश कुमार जी को लगने वाली है। मदरबोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है और काफ़ी शानदार मदरबोर्ड आज मैं इस सिस्टम के साथ यूज़ करने वाला हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे चार रैम तो लगना ही लगना है। यूएसबी में 3.2 का सपोर्ट है, लेकिन जो इसकी वीआरएम है ये 19 फेज़ की वीआरएम है। चार M dot two N V M E S S D लगा सकते हैं, तीन हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, चिपसेट के लिए अलग से हीट सिंक है, छः हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं। और आप कैबिनेट का जो फ़ैन है इसमें कई सारे आपको फ़ैन लगाने का ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि चार यहाँ पे देख पा रहे होंगे। सीपीयू फ़ैन के लिए अलग अलग ऑप्शन है, प्राइमरी और सेकेंडरी। बाद बाकी आपको यहाँ पे जो सीपीयू का जो सप्लाई अंदर इन होता है इसके लिए आपको दो सॉकेट कंपनी ने दे रखा हुआ है, क्योंकि कंपनी खुद मानती है कि भैया जो इस मदरबोर्ड को खरीद रहा है वो भरपूर लोड देकर के चलाएगा और सिंगल सॉकेट अगर हम देते हैं तो ये हीट करेगा। तो इसी वजह से कंपनी डबल सॉकेट देती है ताकि ये ओवर हीट ना हो और गर्म ना हो, क्योंकि गर्म होने के बाद ये ख़राब हो जाते हैं। भाई लोड है तो गर्म तो होगा ही, तो कंपनी ने इसका जो टर्मिनल है वो बढ़ा दिया हुआ है। और बहुत सारी फैसिलिटी है इस मदरबोर्ड के बारे में, क्योंकि मदरबोर्ड के विषय में बताएंगे तो वीडियो हो जाएगी काफ़ी लंबी। वैसे आप देख के ही अनुमान लगा सकते हो कि मदरबोर्ड कितनी शानदार है। बैक पैनल की बात करेंगे दोस्तों तो आपको यूएसबी के कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, इसमें वाईफाई भी है और वाईफाई में आपको 5G की स्पीड मिलेगी, डिस्प्ले पोर्ट का भी ऑप्शन है और यहाँ पे आपको एचडीएमआई भी मिल जाएगी। टाइप सी प्लस यहाँ पे आर जे फोर्टी फाइव में टू पॉइंट फाइव जी का नया अपडेट इस मदरबोर्ड के साथ मिलता है और ये मदरबोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है। चलिए आगे बढ़ने से पहले एक भाई साहब हमारे पास आकर के बैठे हुए हैं जौनपुर से, जिनका की वीडियो आपने कुछ दिन पहले देखा होगा शायद। एक बार उनको बुलाना चाहेंगे, मदरबोर्ड के विषय में एक बार हम जानकारी उनसे लेना चाहेंगे। भैया जी एक बार आइए सर, एक बार कैमरे पे हम आपको कष्ट देना चाहेंगे। ये हमारे पास भैया जी आए हुए हैं pc build करवाने के लिए और इनके साथ एक इनके मित्र भी आए हुए हैं ब्रजेश कुमार जी, जिनका की वीडियो आपने शायद देखा होगा। पीछे बैठे हुए एक बार कैमरा दिखाइए ब्रजेश जी को। ये भैया जी हमारे पास आए हुए हैं इस समय, कोर आई फाइव मशीन बनने वाले हैं इनके। और ये है भाई साहब हमारे विनय कुमार जी, जो आई सेवन हमारे पास ऑलरेडी बनवा करके चला रहे हैं और अपने मशीन से संतुष्ट होकर के भैया जी को लेकर के आए हैं। ये एक बार मदरबोर्ड थोड़ा आप हाथ में लीजिए सर, आपने आई सेवन बनवाया है, मदरबोर्ड कैसी है सर?
सर हमारे वाले से बहुत बेटर है ये।
भाई i9 है तो जाहिर सी बात है कि बेहतर तो रहेगा ही।
जी सर, इसमें हीट सिंक भी और इसमें अच्छी लगी है।
अच्छा हाँ बेहतर है। एक चीज़ ये बताइए विनय कुमार जी, आप मेरे पास एक आई सेवन भी बनवा करके गए हैं, भैया जी को भी आप लेकर के आए हैं और आज भी एक तीसरी पीसी आपके सामने यहाँ पे बिल्ड हो रही है, बेशक दूसरे की है लेकिन देख तो रहे हैं। तो आप दो तीन बार मेरे पास आ चुके हैं और लगभग ठीक ठाक समय दिया है, आप बैठे हैं मेरे पास, तो आपने क्या रीड किया कि play edit solution पे जो काम होता है वो मतलब सबका बढ़िया होता है या किसी का बढ़िया होता है किसी का ख़राब होता है, क्या रीड किया काम के मामले में, हार्डवेयर के मामले में?
जो जो संतुष्टि आपके यहाँ मिलती है वो किसी का हाँ किसी के यहाँ नहीं मिलती। और आपका सपोर्ट भी रहता है, कोई भी प्रॉब्लम होती है फ़ोन करने पे आप सपोर्ट, हाँ ये है कि आप फ़ोन नहीं उठा पाते हैं बाद में, लेकिन आप कॉल करते हैं।
बिल्कुल कॉल बैक। अब देखिए जैसे मान लीजिए pc build हो रही है तो इस समय क्या है कि फ़ोन छूट जाएंगे, इस समय अलग आदमी बैठे हुए हैं जो फ़ोन उठाते हैं और रिप्लाई देते हैं। कुछ ऐसा काम है जो उनके समझ में नहीं आएगा तो हम करवाते हैं, लेकिन यह है कि मैं दस पंद्रह मिनट बीस मिनट लगेगा इसको बिल्ड करने में, वापस मैं आ जाता हूँ। तो जो नहीं होने वाला रहता मैं खुद कॉल बैक करके लोगों से बात करके उनकी समस्या का समाधान करने का पूरा प्रयास करता हूँ। चलिए बढ़ते हैं आगे और बिल्ड करते हैं भैया जी का पीसी। ये पीसी बन करके जानी है ब्रजेश कुमार जी को, जो कि इलाहाबाद के रहने वाले हैं, और यहाँ से मुझे पार्सल नहीं करनी है, भैया जी को मैंने बता दिया, वो आकर के लेके जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं प्रोसेसर की कि आज प्रोसेसर कौन सा लग रहा है और उसका नंबर कौन सा है। दोस्तों ये है आज का हमारा processor core i nine twelfth generation, पूरा कंप्लीट अनलॉक्ड प्रोसेसर है और ये कोर i9 में बारह नौ सौ के नंबर का ये हमारा प्रोसेसर है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पूरा कंप्लीट सील पैक माल है, कहीं से कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और सील भी हम आपके सामने ही ब्रेक करेंगे। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग जानते हैं कि PLAY EDIT SOLUTION पे कभी भी क्वालिटी से समझौता नहीं किया जाता। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और कंप्लीट इस प्रोसेसर के सील को ब्रेक करते हैं। प्रोसेसर हमने लगा लिया हुआ है और क्योंकि यहाँ पे हम एक बार फिर आपको रिपीट करके बताना चाहें कि जो आज मशीन बन रही है ये है डी डी आर फाइव सीरीज़ में और बत्तीस जी बी रैम हम लगा रहे हैं हाई स्पीड में। तो बढ़ते हैं आगे और रैम हम आपको दिखा देते हैं कि रैम का जो स्टिक है वो कैसा दिख रहा है और सोलह सोलह जी बी की दो स्टिक आज हम लगाने वाले हैं क्योंकि डी डी आर फाइव में आठ जी बी की स्टिक नहीं आती है। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डी डी आर फाइव के साथ ये रैम हम आज यूज़ करने वाले हैं और ये ए डाटा एक्स पी जी का रैम है। फ्रीक्वेंसी वगैरह इसकी थोड़ी सी अलग है, लेटेंसी अलग है, जो कि हम आपको किसी और वीडियो में कवर करके बताएंगे। बढ़ेंगे आगे और वन बाई वन हम इसे अपने मदरबोर्ड में इंस्टॉल कर लेंगे। तो चलिए लगा लेते हैं, लॉक कर लेंगे। चलिए रैम हमने लगा लिया बत्तीस जी बी। अब बढ़ेंगे आगे और लगाएंगे अपना S S D M dot two N V M E पाँच सौ जी बी सी ड्राइव के लिए। एस एस डी बहुत ही शानदार हम यूज़ करने वाले हैं, काफ़ी high speed S S D use करने वाले हैं। और एस एस डी लगाने के लिए इस मदरबोर्ड में चार एस एस डी आप लगा सकते हैं। कंपनी ने ऑप्शन दे रखा हुआ है जो कि मैं पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ पे एक हीटसिंक है जिसको हम हटाएंगे और हटा करके यहीं पे अपना आज का M dot two N V M E S S D लगाएंगे। यहाँ पे एक थर्मल पेस्ट है दोस्तों, जिसको कि हम बड़ी सावधानी के साथ यहाँ से रिमूव कर लेंगे, हटा लेंगे इसे। यह है इसका हीटसिंक, काफ़ी मोटा और काफ़ी बड़ा है और ये इसका थर्मल पेस्ट है, तो बड़े ही इत्मीनान के साथ हम इसे भी बिठा लेंगे। हीटसिंक इतनी बेहतर है दोस्तों कि जो एस एस डी हमारी परफॉर्मेंस जब पीक पे पहुंचती है तो वो हीट जनरेट करती है, तो हीटसिंक हमारा यहाँ पे इतना शानदार कंपनी ने दे रखा हुआ है इस बोर्ड के साथ कि बिल्कुल वो हीट नहीं होने देगा और प्रोसेसिंग पावर आपकी कभी भी कम नहीं होगी। ठीक है, जो प्रोसेसिंग पावर होती है ये आपको समझना है।
बढ़ेंगे आगे और लगाएंगे इस पर अपना सीपीयू कूलर। सीपीयू कूलर आज बहुत ही अलग लगा रहे हैं, बहुत ही शानदार लगा रहे हैं, जिसको देख करके आप चौंक जाएंगे। इतना शानदार आज हम सीपीयू कूलर लगाने वाले हैं। निकालते हैं बाहर और पूरी कंप्लीट जानकारी हम आपको उपलब्ध करवाते हैं कि सीपीयू कूलर कौन सा है और उसमें क्या-क्या खूबियां हैं। दोस्तों ये है आज का सीपीयू कूलर जो कि आप देख पा रहे होंगे, ड्यूल टावर के नाम से आता है, मतलब दो टावर ये आप देख पा रहे होंगे। और ये फ़ैन है जो कि आज हम लगाने वाले हैं, आरजीबी फ़ैन है। और ये टर्बो प्रोसेसिंग या टर्बो फ्रिक्वेंसी आप कह लें, ये टर्बो मोटर के साथ आती है। और टर्बो फ्रिक्वेंसी या टर्बो मोटर किस तरीके से काम करती है, ये चीज़ आगे भी हम कवर करके आपको बताने वाले हैं। और ये जो आप टावर देख रहे हैं, ये काफ़ी ज़बरदस्त इसकी बनावट है। जो इसका रेडिएटर है ये काफ़ी शानदार है, इसके बेस वगैरह काफ़ी बढ़िया है और इसकी वज़न भी काफ़ी ज़्यादा है। हीटिंग की बिल्कुल भी समस्या इस मशीन में देखने को नहीं मिलेगी। परफॉर्मेंस प्रोसेसिंग बहुत फास्ट है इस मशीन की और पूरी कंप्लीट जानकारी हम आपको देंगे कि रेंडर का टाइम वगैरह कितना लग रहा है। तो बढ़ते हैं आगे, पूरा कंप्लीट मटेरियल इंस्टॉल करते हैं और इंस्टॉल करने के बाद वापस कैमरे पे आते हैं और इसकी फाइनल लुक हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों सीपीयू कूलर हमने लगा लिया हुआ है और लगने के बाद कुछ अलग ही ढंग का आपको ये दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि जेड सीरीज़ की मदरबोर्ड है और काफ़ी ज़बरदस्त मदरबोर्ड है। वज़न भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है इसकी और इसकी बनावट वगैरह आप देख पा रहे होंगे। मशीन की स्पीड काफ़ी बेहतर निकल करके आने वाली है, रेंडर वगैरह काफ़ी फास्ट, बहुत ही बढ़िया रेंडर की स्पीड, प्लस बफरिंग तो सवाल ही नहीं बनता भाई। मेरे बनाए हुए मशीन कोर आई फाइव में बफरिंग नहीं मिलते, तो ये तो कोर i9 है, वो भी डी डी आर फाइव में तो सवाल ही नहीं बनता कि बफरिंग आ जाए। अब इसको कंप्लीट हम अपने कैबिनेट में फिट करेंगे और कैबिनेट में फिट करने के बाद इसके साथ और सामान लगने हैं, जैसे कि 750 वाट की एक पावर सप्लाई मुझे लगानी है, एक टू टेराबाइट की हार्ड ड्राइव लगानी है। ये सारा पार्ट हमको लगा करके इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद इसकी आरजीबी वगैरह हम आपको दिखाएंगे, पूरी जानकारी देंगे, तो वीडियो में बने रहिएगा। और यहाँ पे आप कैबिनेट एक बार हमसे देख लीजिए, ये कैबिनेट है, काफ़ी वजन है कैबिनेट में, कैबिनेट काफ़ी शानदार है। और फ्रंट में तीन फैन लगे हुए हैं, फुल आरजीबी हाई आरपीएम। पीछे इस कैबिनेट पे फैन नहीं आता है, जो कि हमको अलग से लगाना है। दो फैन ऊपर हम लगा सकते हैं, ऊपर डस्ट फिल्टर वगैरह दे रखी है कंपनी ने, काफ़ी बेहतर कैबिनेट है और ब्रांडेड है, वजन में भी है। साइड में आपको ट्रांसपेरेंट ग्लास दिखाई दे रहा होगा, आरजीबी लुक काफ़ी बेहतर आएगी इस मशीन में। नीचे भी हम फैन दो ठो लगाने वाले हैं और काफ़ी सुंदर इस मशीन को बना करके अपने ब्रजेश कुमार जी को देने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, पूरी कंप्लीट इंस्टॉलेशन करने के बाद जो पार्ट की इंस्टॉलेशन है उसके बाद वापस एक बार फाइनल पे एक बार हम आपको लुक दिखाएंगे और फाइनल होने के बाद भी अभी सॉफ्टवेयर से संबंधित और इसके फ्रीक्वेंसी से संबंधित बहुत सारी जानकारी आपको देनी बाकी है। वीडियो में बने रहिएगा, अभी काफ़ी कुछ आपको सीखने के लिए इस वीडियो में आगे मिलेगा। सप्लाई यहाँ पे यूज़ करें दोस्तों कोर्सेर की 750 वाट की, और ये काफ़ी बेहतर, काफ़ी मजबूत है, काफ़ी वज़न में है सप्लाई और वायर की क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी ज़बरदस्त है, ठीक है ना। और ये पूरा सील्ड वायर है, इसमें कहीं से कोई संदेह वाली बात नहीं है। क्वालिटी के मामले में आप भी जानते हैं दोस्तों कि कोर्सियर, कूलर मास्टर, गीगाबाइट ये सब ब्रांडेड आइटम है। और मैं कभी भी किसी की मशीन बनाऊं, चाहे core i five, core i seven या core i9, मैं किसी भी तरीके का पार्ट में कंप्रोमाइज़ नहीं करता। किसी को भी हल्का या लो क्वालिटी का पार्ट मैं नहीं देता। कारण भैया पैसा हमारा लगना तो है नहीं, पैसा लग रहा है सामने वाले का, और वो बड़ी विश्वास लेकर के हमारे पास आते हैं।
कि सर जी के पास जाएंगे तो कुछ बेहतर मिलेगा। तो कॉस्ट कटिंग के चक्कर में दो चार हज़ार रुपया कम बेसी बचाने के चक्कर में आज हम समझौता करके मशीन बना दें, कल के तारीख में झेलना उन्हीं को है। सीधी सी बात, हमें नहीं झेलना है, मशीन जो चलाएगा वही झेलेगा। तो कभी भी सामान जितना बढ़िया से बढ़िया हो सके इतना बढ़िया लगाइए। जो आपका सर्विस चार्ज है सर्विस चार्ज लीजिए, कहीं से कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन सामान एक नंबर लगाइए ताकि बेहतर चलेगी मशीन, तभी वो पैसा कमा पाएंगे। तो यह है सप्लाई और इसको हम लगा लेते हैं यहाँ पे। दोस्तों ब्रजेश कुमार जी की पूरी तरीके से पीसी हमने यहाँ पे असेंबल कर लिया हुआ है और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दो फैन हमने ऊपर लगाया हुआ है, दो फैन हमने नीचे लगाई है, एक क्रिस्टल फैन पीछे लगा हुआ है, चार फैन आगे लगे हुए हैं और दो फैन यहाँ लगा हुआ है। यानी कि कई सारे फैन इस पीसी में और आरजीबी पूरी भर भर के इस पीसी में मिलने वाली है। सीपीयू कूलर डबल टावर में है, बहुत ही शानदार, पाँच सौ जीबी की एसएसडी लगी है सी ड्राइव के लिए और वाईफाई के साथ ये मदरबोर्ड हमने यहाँ पे लगाया हुआ है। पीसी हमने काफ़ी शानदार बनाई है, इसमें कहीं से कोई संदेह वाली बात नहीं है। और पीछे की साइड में आप देख पा रहे होंगे सारे वायरिंग हमने करके टाई कर दिए हुए हैं, सात सौ पचास वाट की सप्लाई के साथ लगी हुई है जो कि मैंने आपको बताया हुआ है। और सारे वायरिंग करके ये मशीन बिल्कुल कंप्लीट है। अभी हम लेके चलेंगे इसको मेन काउंटर पे, कंप्लीट इसकी मैनुअल बायो सेटिंग करेंगे। सेटिंग करने के बाद विंडोज़ वगैरह डाल करके सारा इंस्टॉलेशन करके कंप्लीट होने के बाद एक बार वापस कैमरे पे आएंगे और कैमरे पे आने के बाद आपको पूरी जानकारी देंगे कि इस मशीन में रेंडर की टाइमिंग क्या है। बफरिंग तो बिल्कुल मिलनी नहीं है, तो आपको पहले ही मैं बता चुका हूँ क्योंकि मेरे बनाए हुए आई फाइव में बफरिंग नहीं आते हैं सोलह जी बी रैम में, तो ये तो डी डी आर फाइव बत्तीस जी बी रैम है, वो भी core i9. वीडियो में बने रहिएगा, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और वीडियो एडिटिंग से संबंधित अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में टाइप करिएगा, मैं कंप्लीट उस विषय पे वीडियो बना करके आपको बताऊंगा और आपको रिप्लाई भी दूंगा। चलिए बढ़ते हैं आगे और कंप्लीट इसकी मैनुअल बायो सेटिंग करने के बाद वापस कैमरे पे आकर के हम पूरी जानकारी आपको देते हैं। दोस्तों ब्रजेश कुमार जी की पीसी यहाँ पे रेडी है और जैसा कि आप देख पा रहे हो कि पीसी बहुत ही शानदार बनी है, मतलब कि तबीयत मस्त हो जा रही है पीसी देख करके और फिनिशिंग काफ़ी शानदार है इस मशीन के अंदर। एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा, पूरी की पूरी पीसी बिल्कुल चमाचम है, बिल्कुल क्लीन है, बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से इस पीसी को मैंने बिल्ड किया हुआ है। एक भी आपको इसमें एक्स्ट्रा वायर फालतू का लटकता या झूलता हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। सीपीयू कूलर भी काफ़ी ज़बरदस्त है, ऐसा सीपीयू कूलर आपने शायद ही देखा हो। हमको लग रहा है कि अगर एक हज़ार आदमी इस वीडियो को इस समय तत्काल में देख रहे हो तो दस आदमी शायद ही देखे हो इस टाइप का सीपीयू कूलर, जो सीपीयू कूलर मैंने यूज़ किया हुआ है। बाद बाकी नीचे फैन लगा हुआ है, ऊपर भी, अ, यहाँ पे ऊपर फैन देख पा रहे होंगे, क्रिस्टल फैन है, दिखाइए भाई। और पीछे के साइड में भी फैन है, डबल टावर वाला यहाँ पे सीपीयू कूलर में लगाया है और दोनों के बीच में फैन लगे हुए हैं, बहुत ही मस्त। फ्रंट में भी तीन फैन यहाँ पे लगा हुआ है, जिसका कि कलर वगैरह आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, आपको शायद दिखाई भी दे रहा होगा, तो इस तरीके से आप इसको चेंज कर सकते हैं। बॉडी काफ़ी शानदार, काफ़ी मजबूत और पीसी जो मैंने बनाया अपने हाथों से पूरी तसल्ली से मैंने काम किया है।
यहाँ पे एक चीज़ और हम आपको बताना चाहेंगे कि पीसी चाहे हम किसी का बना रहे हो, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, मेरे पास आकर के लेके जाए या ऑनलाइन भेजना हो, मैं काम भाई साहब बड़ी तसल्ली से करता हूँ, पूरे इत्मीनान से। ये मेरे बचपन से आदत रही है, मतलब ये नहीं कि हाँ आज दस पीसी निकालना है तो हड़बड़ हड़बड़ करके अपने भी लग गए और स्टाफ को भी लगा दिए और जल्दी जल्दी ठोक ठाक करके और गत्ते में डाल के भेज दिया, ऐसा काम नहीं है भैया। हम दो दिन बाद भेजेंगे लेकिन बनाएंगे अपने हाथ से ही। और अक्सर आप लोग देखते होंगे कि जितने भी pc build होते हैं मैं अपने हाथ से ही काम करता हूँ। क्यों? क्योंकि आपकी तो बात मुझे नहीं पता कि क्या होगा क्या नहीं होगा, मुझे खुद से संतुष्टि नहीं मिलती है। क्यों? क्योंकि मेरी आदत है शुरू से अपने हाथ से काम करना, मुझे अच्छा लगता है। चलिए अब यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि ये पीसी जा किनको रही है। पीसी जा रही है दोस्तों ब्रजेश कुमार जी को, और आज थोड़ा सा कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ गया है कि आज उनका इंटरव्यू नहीं होने वाला है। मैंने वीडियो में बताया था कि वो आकर के लेके जाएंगे, लेकिन वो आने में असमर्थ हैं और उनके परिवार में किसी सदस्य का तबीयत खराब होने की वजह से उनको इमरजेंसी कल के तारीख में उनका फ़ोन आया था मेरे पास, वो हॉस्पिटल निकले और हॉस्पिटल में उनका मोबाइल किसी वजह से पानी के अंदर गिर गया। तो ऑनलाइन भी मतलब उनका वीडियो कॉल पे हम बात नहीं कर पाएंगे। अभी थोड़ी देर पहले मैं उनको फ़ोन से बात किया था तो ब्रजेश कुमार जी बोला कि भैया हमें क्षमा करें आप, वीडियो कॉल पे हम नहीं आ पाएंगे क्योंकि मैं उस मोबाइल मतलब उस सिम को निकाल करके मैं छोटे मोबाइल में लगाया हुआ हूँ, इसमें वीडियो कॉल की सुविधा नहीं है और आप कृपया करके मेरी पीसी को मेरे घर तक भेज दें ताकि मेरा काम हो सके, काफ़ी काम रुका हुआ है। अच्छी बात है। और ये पीसी है, मैंने जानकारी आपको दे दी core i9 और बिल्ड किस तरीके से हुई है इसके विषय में आप कमेंट करके मुझे वीडियो में बता दीजिएगा। पीसी पार्सल के लिए हम निकालते हैं। सबसे पहले इसकी पैकिंग करेंगे और पैकिंग ज़बरदस्त करेंगे क्योंकि भैया पीसी काफ़ी भारी है। और मेरे से मिलने के लिए दो भैया लोग आए हुए हैं पंजाब से, इनको बुलाना चाहेंगे। आइए सर एक बार, कोई दिक्कत नहीं, दूसरे के ही वीडियो में आ जाइए। ये भैया हैं और ये पंजाब से आए हैं मेरे से मिलने के लिए, और इनके साथ एक भाई साहब और आए यहाँ पे बैठे हुए हैं, इनको भी हम स्वागत करेंगे, इनको बुलाना चाहेंगे और इनसे जानेंगे। देखिए ब्रजेश कुमार जी नहीं आए हैं, लेकिन इनसे जानेंगे कि ये पीसी बढ़िया बना है कि नहीं बना है, दम है या नहीं है, और पीसी की जो बिल्ड क्वालिटी है वो कैसी है। भाई देखिए जिनका पीसी है वो तो है नहीं, पर मौके से आप हैं, तो जैसे वो मेरे कस्टमर हैं वैसे आप भी मेरे कस्टमर हैं।
हाँ जी। हाँ जी सर। हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल सर।
एक बार आप इस पीसी को उठा करके देखिए कि दम है या ऐसे ही पूरी उठाइए।
काफ़ी दम है सर जी।
<laughs> कितना वजन होगा सर?
होगा सोलह सत्रह के करीब।
हाँ सही है, बिल्कुल सही अनुमान लगाया है आपने।
और सर मतलब कि देखने में ही तबीयत सही बात, जैसा कि आप बोल रहे हो ना हर वीडियो में भी बस मन खुश पूरा हाँ बिल्कुल।
मस्त हो रही है, मन लगा के काम करते हैं। और बेशक एक एक बात और मेरी बड़ी गंदी आदत है, मैं अपनी गंदी आदत बता रहा हूँ।
हाँ जी सर।
आपके पीसी का ऑर्डर आ गया है, आप एक बार नहीं पचास बार फ़ोन मारिए, सर निकाल दीजिए निकाल दीजिए पीसी नहीं।
हाँ जी। हाँ जी।
जब हम अपने मन से अपने तसल्ली से बना लेंगे, परफॉर्मेंस निकल कर के आने लगेगी, हीटिंग बिल्कुल नहीं होगी, रेंडर फास्ट होने लगेगा, बफरिंग नहीं मिलेगी, तभी पीसी हम सामने वाले को भेजते हैं।
हाँ जी। हाँ जी सर। हाँ जी। हाँ जी सर। ठीक है
चाहे उससे पहले वो पचास फ़ोन मार लें, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर हमारा काम ख़राब हो जाएगा तो हमें फ़र्क पड़ेगा।
हाँ जी सर। पड़ेगा। हाँ जी सर बिल्कुल।
क्योंकि आप क्यों जुड़े हैं?
हाँ जी विश्वास
विश्वास। आज पंजाब से आप चल करके गोरखपुर क्यों आए हैं?
विश्वास।
विश्वास हाँ जी सर।
क्या मेरे जैसे लोग पंजाब में नहीं है? एक ढूंढो भाई साहब हजार मिलेंगे, मिलते हैं ना, पूरी मार्केट की मार्केट भरी पड़ी है।
हज़ार मिलेंगे सही बात हाँ जी मिलेंगे। हाँ जी।
वहां जाइए तो पंजाब में बुलाने वाले लोग, अरे सर मेरे पास बनवा लीजिए, मेरे पास, और आप उल्टा वहां से यहाँ चल करके आए हैं।
हाँ जी सर। यहाँ तक हाँ तीन दिन।
कितना टाइम लगा सर आपको आने में यहाँ पे? तीन दिन का सफर तय करके भैया जी हमारे पास आए हुए हैं। इनकी भी वीडियो बनाएंगे और क्या क्या इनको देना है, कैसे ये मेरे पास पहुंचे, इस चीज़ के ऊपर मैं एक कंप्लीट वीडियो बना करके बात करूंगा और भैया जी को मैं लाइन पे लूंगा, सारी जानकारी ये देंगे। फिलहाल जिनकी पीसी बन रही है उनके ऊपर हम फोकस करते हैं। अच्छा एक चीज़ और बताइए सर, ये सीपीयू कूलर आप देख रहे हैं, कभी देखा था किसी के सीपीयू में आज तक?
हाँ जी सर। नहीं सर।
कैसा लग रहा है आपको?
बहुत बढ़िया।
कुछ अलग ही लग रहा होगा, नेक्स्ट लेवल चीज़।
अलग बिल्कुल अलग। हाँ जी सर।
फिनिशिंग वगैरह के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
ये बात तो मैं घर से सोच के आया था फिनिशिंग के बारे में। मतलब एक भी तार इधर उधर नहीं है।
अभी साइड का ढक्कन में आपको दिखाएंगे ना, बिल्कुल सिस्टम से, मैं काम बड़ा सिस्टम से करता हूं सर, बिल्कुल चमाचम
हाँ जी। बिल्कुल सर हाँ जी सर। मतलब यही हम वहाँ पीसी बनवाते हैं यहाँ ताम जहाँ पूरा तार इधर ही पड़ा होता है।
जी,
जो भी होता है उधर का तार इधर ही पड़ा होता है। यहाँ पे मतलब ग्राफिक कार्ड गुच्छा हाँ बिल्कुल फिर धूल मिट्टी यहीं पर जमी रहती ये तो सर
पूरा गुच्छा, हाँ गुच्छा। ब्रजेश कुमार जी इस वीडियो को जब देखेंगे या इनको जब ये पीसी पहुंचेगी ना, उनकी कहते हैं ना कि पैसा लगाने के बाद यहाँ सुकून मिलना, उनको लगे कि अरे यार बिल्कुल सही जगह मैंने पैसे लगाए, बहुत शानदार आदमी मिला।
हाँ सही बात सर। हाँ जी बिल्कुल सही सही बात सही बात सर।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, कंप्लीट पैकिंग करते हैं और पैकिंग करने के बाद बाकी की जानकारी हम आपको देते हैं। दोस्तों ये इनका 5G का एंटीना है, इसके साथ एक डोंगल है और ये है इनकी पावर केबल। ठीक है, ड्राइवर की सीडी किसी भी मदरबोर्ड की अब नहीं आ रही है, क्योंकि जब लेटेस्ट मदरबोर्ड जितने भी आ रहे हैं सारा ऑनलाइन इंस्टॉलेशन है, तो ड्राइवर की सीडी नहीं आती है, ये हम पहले आपको बता दे रहे हैं। और ये तीन सामान है जो कि ऑन कैमरा मैं इसके अंदर डाल दे रहा हूँ ताकि आप लोग भी देख सकें। चलिए इसे हम बंद कर लेंगे। और आप सोच रहे हो कि सर जी इसको उल्टा आपने क्यों लगाया हुआ है, तो इसको अगर हम उल्टा नहीं लगाएंगे, इसके अंदर डालेंगे तो ये कई सारे सामान को डैमेज कर सकता है, कैबिनेट में स्क्रैच वगैरह डाल सकता है, क्योंकि ये हुक निकला हुआ है ना, तो इसके वजह से। तो हम इसको कैसे पैक करेंगे ये देख लीजिए। ठीक है, ये पिन हो जाएगी हमारी बाहर, तो ये डैमेज नहीं करेगा। सामान हमने अंदर डाल करके बहुत ही शानदार तरीके से इसको पैक कर दिया हुआ है। अब इस पर लगभग 100 मीटर या लगभग सवा सौ मीटर बबल्स वाली पन्नी लपेट करके और लगभग इतनी मोटी हम लेयर बनाएंगे चारों तरफ से, और तीन लेयर में हम इसको पैक करेंगे, इसलिए कि अगर एक आध लेयर फट भी गया रास्ते में, वैसे फटता नहीं है, लेकिन अगर फट भी गया तो पीसी उसके अंदर सुरक्षित उनके घर तक पहुंच जाए। तो कई सारे लेयर में हम बबल्स वाली पन्नी इसको लगा करके पैक करेंगे। अभी पैक कर लेते हैं, वापस एक बार हम आपको फाइनल इसका पैकिंग दिखाते हैं। इस वजह से दिखाते हैं ताकि आप भी अगर पीसी बनवाने के लिए ऑर्डर देना चाहते हैं तो आपके मन में भी ये संदेह ना रहे कि भैया एक लाख रुपए डेढ़ लाख रुपए की हम पीसी बनवा रहे हैं या साठ हज़ार की पीसी बनवा रहे हैं तो रास्ते में आने में ख़राब हो जाएगा, ये संदेह आपके मन से दूर हो जाएगी। तो पहले पैक कर लेते हैं, उसके बाद वापस कैमरे पे आते हैं। बड़ी विश्वास के साथ उन्होंने मुझे ऑर्डर दिया था कि भाई सर का बनाया हुआ पीसी काफ़ी बेहतर चलता है और काफ़ी सुंदर दिखता भी है। आपने वीडियो में भी देखा होगा, काफ़ी बेहतर मैंने pc build कर पाया है और काफ़ी शानदार है। अगर आपको भी पसंद आया मेरा काम तो एक शानदार सा कमेंट मेरे लिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़िए और बताना चाहेंगे कि आप भी भारत में कहीं से मेरी वीडियो को देख रहे हैं, अगर अभी वीडियो एडिटिंग का काम स्टार्ट करके ढेर सारा नाम और पैसा कमाना चाहते हैं बहुत ही कम समय में, तो आप मेरे से पीसी बनवा करके घर तक मंगवा सकते हैं, या अगर आके लेके जाना चाहते हैं तो आकर के भी लेकर के जा सकते हैं। आपको नया 2023 का डेटा भी मेरे पास से मिल जाएगा, आप घर बैठे मंगवा सकते हैं और उसके साथ ट्रेनिंग की वीडियो आपको फ्री में मिलेगी, जिसको देख करके आप बहुत ही जल्दी वीडियो एडिटर बन सकते हैं और नाम और पैसा कमा सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे और कुछ जानकारी हम आपको और देते हैं कि इस वीडियो के लास्ट में आपको एक पर्ची दिखाई देगी, जो कि इस पार्सल को लगने के बाद पर्ची जो मिल, मुझे मिलेगी वो पर्ची मैं लास्ट में दिखाने वाला हूँ, उसमें आपको ट्रैकिंग आईडी भी दिखाई देगा। अगर आपके मन में किसी भी तरीके का कोई सवाल है तो उसे ख़त्म करने के लिए आप ट्रैकिंग आईडी गूगल पे डीटीडीसी ट्रैकिंग डाल करके वहाँ पे आप सर्च करेंगे तो आपको वैसे ही पता लग जाएगा कि वाकई में इस पार्सल को लगाया गया है या नहीं लगाया गया है। अगर आप ये वीडियो तत्काल देख रहे हैं, सर्च करेंगे तो ये पार्सल आपको रास्ते में दिखाई दे देगा, और अगर आप ये वीडियो देर से देख रहे हैं, लेट देख रहे हैं, तो ये पार्सल तब तक पहुंच चुका होगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हो चुके होंगे। इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे मेरे स्क्रीन पे जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर कॉल या व्हाट्सएप करके मेरे से बात कर सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ या फिर किसी नए pc build वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद दोस्तों।